जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपके M.Ed Entrance Exam से संबंधित इंपॉर्टेंट प्रश्न। दोस्तों इस वीडियो में डेफिनेटली आपके हेल्पफुल होने वाली है और इस वीडियो से डेफिनेटली आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, क्योंकि इसमें हम देखेंगे कि आपके संविधान में कौन से आर्टिकल्स में यानी कौन सी अनुच्छेद में दोस्तों आपके शिक्षा के बारे में बात की गई है। ठीक है, तो हम इन चीज़ों को डिस्कस करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों। कई बार अक्सर आपसे M.Ed Entrance Exam में भारत के संविधान में शिक्षा की संरचना या स्वरूप या स्थान के बारे में पूछता है। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों बिना किसी देरी के। आपका सबसे पहला सवाल दोस्तों, अनौपचारिक शिक्षा का उद्देश्य क्या है? अनौपचारिक शिक्षा, ठीक है, अनौपचारिक शिक्षा का उद्देश्य क्या है? पहले तो आपको समझना पड़ेगा कि ये अनौपचारिक शिक्षा है क्या। दोस्तों शिक्षा की तीन एजेंसीज होती है, तीन अभिकरण आपने पढ़ा होगा। एजुकेशंस के अगर हम तीन एजेंसीज की बात करें तो आपने तीन एजुकेशन एजेंसी पढ़ा होगा। पहला है दोस्तों फॉर्मल, ठीक है, फॉर्मल। दूसरा है दोस्तों इनफॉर्मल और तीसरा है दोस्तों नॉन फॉर्मल। कहने का मतलब है ये दोस्तों औपचारिक, अनौपचारिक और निरौपचारिक। औपचारिक शिक्षा वो होती है दोस्तों जो हमें स्कूलों में दी जाती है, ठीक है, कि हम स्कूल में जाके एक निश्चित स्थान पर ग्रहण करते हैं। अनौपचारिक शिक्षा, अनौपचारिक शिक्षा वो शिक्षा होती है दोस्तों जहाँ पे हम कहीं से सीख सकते हैं, अपने समाज से सीख सकते हैं, अपने विद-, अपने माँ बाप से सीख सकते हैं, घर से सीखते हैं, मित्र मंडली से, कहीं से भी सीख सकते हैं। उसको हम अनौपचारिक यानी कि इनफॉर्मल कहते हैं। और नॉन औपचारिक मतलब इन दोनों के बीच की कड़ी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे सवाल आपसे क्या पूछ रहा है दोस्तों, यहाँ पे आपसे सवाल पूछ रहा है कि अनौपचारिक शिक्षा का उद्देश्य है क्या है? बालक को स्वतंत्र रूप से सीखने का अवसर देना। जी हाँ बिल्कुल, उसको स्वतंत्र रूप से अवसर देने, सीखने का अवसर देना ही क्या है दोस्तों, अनौपचारिक शिक्षा का एक उद्देश्य है। दूसरा कह रहा है कि शिक्षा के सार्वजनिकरण का विस्तार, मतलब सब पढ़ सके, एग्जैक्टली। और जैसे डिस्टेंस लर्निंग एक अनौपचारिक शिक्षा का एग्जाम्पल होता है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको निश्चित रेगुलर कॉलेज जाना नहीं होता, तो आप क्या कर सकते हैं, सभी के लिए शिक्षा हो गई, अगर कोई जॉब कर रहा है फिर भी साथ ही साथ पढ़ सकता है। सभी को साक्षर बनाना बिल्कुल है, और उपरोक्त में से सही, इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, उपरोक्त में से सभी। चलिए अब जो सवाल आने वाले हैं दोस्तों, अब जो सवाल आने वाले हैं उसको विशेष ध्यान देना है आपको, क्योंकि अब जो सवाल आने वाले हैं वो आपके M.Ed एंट्रेंस के लिए, M.Ed Entrance Exam के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अगला सवाल देखिए दोस्तों, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निःशुल्क एवं प्राथमिक शिक्षा का उत्तरदायित्व राज्य सरकार को सौंपा गया था? यहाँ पे बड़ा अच्छा सवाल है कि भारतीय संविधान में से किस अनुच्छेद में निःशुल्क एवं प्राथमिक शिक्षा का उत्तरदायित्व राज्य सरकार को सौंपा गया था? अनुच्छेद तीस में, अनुच्छेद पैंतालीस में, अनुच्छेद चौदह में या अनुच्छेद इकसठ में। यहाँ पे आपको ज़रा समझना पड़ेगा, जो हमारा आर्टिकल तीस है ना दोस्तों, आर्टिकल जो तीस है हमारा अल्पसंख्यक के लिए, अल्पसंख्यक के शिक्षा की बात की गई यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे अल्पसंख्यक की शिक्षा की बात की गई। अनुच्छेद चौदह किससे संबंधित है? ये दोस्तों प्रेसिडेंट के इलेक्शन से बात की जाती है, यह प्रेसिडेंट के इलेक्शन से संबंधित होती है। और अनुच्छेद इकतालीस क्या होता है? ये राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया होती है। अनुच्छेद इकसठ महाभियोग, ये किसके लिए? महाभियोग अभियान चलाने के लिए यह एक यहाँ पे संशोधन यहाँ पे किया गया था, अनुच्छेद यहाँ पे जोड़ा गया था। तो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों? हमारा सही जवाब हो जाएगा अनुच्छेद पैंतालीस। इसमें राज्य सरकार को ये दायित्व दिया गया था कि वो निःशुल्क और सार्वभौमिक शिक्षा हर एक बच्चों के लिए यहाँ पे प्रोवाइड कराए। बात समझ में आ गई? बात समझ में आ गई दोस्तों। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा। ये भी पॉइंट कई बार पूछता है कि अल्पसंख्यक की शिक्षा के बारे में कहाँ पे कौन कौन से अनुच्छेद में बात की गई है। तो यहाँ पे फिलहाल किसकी बात कर रहे हैं? राज्य सरकार के निःशुल्क शिक्षा की बात कर रहे हैं। तो ये वाला सवाल बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, इसमें क्या कहा गया था? राज्य इस संविधान के प्रारंभ में दस वर्ष की अवधि के भीतर चौदह वर्ष की आयु पूरा करे तक, चौदह साल तक, छः से चौदह साल तक, छः से चौदह साल के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देने की दायित्व तो किसके ऊपर आई? राज्य सरकार के ऊपर आई। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल, किस संविधान संशोधन के द्वारा मूल कर्तव्यों के अनुच्छेद इक्यावन क के अंतर्गत माता पिता को छः से चौदह वर्ष तक के बच्चे को शिक्षा के अवसर प्रदान करने का प्रदान किया गया? कौन से संविधान संशोधन के अंतर्गत? छियासीवा, एटी एट, नाइन्टी या एक सौ दो? इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? बिल्कुल इसका सही जवाब हो जाएगा बच्चों एटी सिक्स, छियासीवां संशोधन के अंतर्गत, छियासीवां संविधान संशोधन के अंतर्गत ये क्या किया गया? माता पिता के ऊपर ये दायित्व दिया गया कि आप छः से चौदह साल के बच्चों को अनिवार्य शिक्षा प्रदान करेंगे। क्या करेंगे भाई? अनिवार्य शिक्षा प्रदान करेंगे। अगला सवाल देख लेते हैं। इस अनुच्छेद, किस अनुच्छेद के अनुसार धर्म या भाषा पर आधारित सभी अल्पसंख्यक वर्गों को अपनी रुचि की शिक्षा संस्थाओं की स्थापना करना और उन पर प्रबंध का अधिकार है? अभी इसके बारे में बात की गई दोस्तों। अभी मैंने बताया था कि एक अनुच्छेद के अंतर्गत बताया था कि इसमें अल्पसंख्यक की शिक्षा के बारे में बात की गई थी। तो इसका सही जवाब आपको पता होगा, पहले बताइए, और क्या अनुच्छेद उनतीस, अनुच्छेद तीस, इकतीस या तैंतालीस? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही जवाब हो जाएगा, कौन से लोग समझ पा रहे हैं? बिल्कुल इसका सही जवाब हो जाएगा। अब, अब जो लोग इस सवाल को कर पा रहे हैं, इसका आंसर दे पा रहे हैं, मुझे लगता है यकीनन वो चीज़ों को समझ पा रहे हैं। तो अनुच्छेद तीस में अल्पसंख्यक की शिक्षा के बारे में बात की गई थी। अगला सवाल देख लेते हैं। अगला सवाल आपसे क्या कह रहे हैं, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद पूर्णतः अल्पसंख्यक के अधिकारों से संबंध है? समझ में आ गई? फिर से सवाल देखिए कि किसी तरह से घुमा रहा है, ठीक है। तो पूर्णतः अल्पसंख्यक के अधिकारों से संबंध कौन सा रखता है, बता दीजिए, बता दीजिए बाबू, कौन सा रखता है, कौन सा रखता है? अभी इसके बारे में चर्चा की गई थी, अनुच्छेद तीस। जी हाँ, बिल्कुल सही जवाब है आपका, अनुच्छेद तीस यहाँ पे रखता है। अगला सवाल की तरफ चले, बहुत अच्छा। अगला सवाल, भारतीय संविधान कौन सा अनुच्छेद अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति व दुर्लभ वर्गों की शिक्षा से संबंधित है? ये बड़ा अच्छा प्रश्न है दोस्तों। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और दुर्लभ वर्गों के शिक्षा से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? ये सारे वो प्रश्न हैं जो कि पूछे जा सकते हैं आपके परीक्षा में, इसीलिए इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। क्या अनुच्छेद इकतालीस, अनुच्छेद छियालीस, अनुच्छेद पचास या अनुच्छेद पचपन? तो कौन सा अनुच्छेद यहाँ पे याद रखिए, अनुच्छेद छियालीस है दोस्तों, वो, वो, वो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के एवं दुर्लभ वर्गों के शिक्षा के बारे में बात करता है। तो आपका सवाल सही जवाब क्या हो जाएगा? अनुच्छेद छियालीस। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखेंगे। थर्टी वन इसलिए दोस्तों क्योंकि इससे पहले पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन की एक और वीडियो बन चुकी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। अब यहाँ पे कह रहा है कि हिंदी भाषा के संविधान के कौन सा अनुच्छेद हिंदी भाषा के विकास तथा प्रचार प्रसार से संबंधित है? कौन सा संविधान, कौन सा संविधान का अनुच्छेद हिंदी भाषा के विकास तथा प्रचार प्रसार से संबंधित है? अनुच्छेद 350, अनुच्छेद 340, अनुच्छेद 351, अनुच्छेद 450। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों? इसका सही जवाब हो जाएगा कौन सी संविधान का अनुच्छेद हिंदी भाषा के विकास, हिंदी भाषा के विकास के लिए कौन सा संबंधित है भाई? इसका संबंधित है अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन। बहुत अच्छा, चलिए नेक्स्ट सवाल की तरफ चलेंगे दोस्तों। अगला सवाल क्या कह रहा है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धर्म, जाति, मूल वंश एवं भाषा आदि की परवाह समानता की बात की गई है? शैक्षिक अधिकारों की समानता। तो शैक्षिक अधिकारों की समानता कहाँ पे बात की गई है दोस्तों? शैक्षिक अधिकारों की समानता की बात आपकी अनुच्छेद किसमें करी गई है? अनुच्छेद उनतीस में, उनतीस में, चालीस में, इक्यावन में, इकतालीस में। तो आपकी की गई है दोस्तों शैक्षिक अधिकारों की समानता की बात की गई है अनुच्छेद उनतीस दो में। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही जवाब। अगला सवाल देखेंगे। अगला सवाल आपसे क्या करें कि भारत अनुच्छेद 48 संबंधित है। अनुच्छेद 48 किससे संबंधित है? अनुच्छेद 48 अनिवार्य शिक्षा से है, कृषि शिक्षा से है, निःशुल्क शिक्षा से है या इसमें से कोई नहीं? तो अनुच्छेद किससे संबंधित है दोस्तों? अनुच्छेद निःशुल्क शिक्षा से संबंधित कौन सा है? निःशुल्क शिक्षा से संबंधित दोस्तों हमारा आर्टिकल 45, सॉरी अनुच्छेद 45 है। इससे संबंधित कौन सा है? इससे संबंधित पैंतालीस है। ओके, अनिवार्य शिक्षा की भी बात पैंतालीस में की गई थी दोस्तों। ये अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा की बात करी गई थी। यहाँ पे पूछ रहा है forty eight number forty eight number दोस्तों कृषि शिक्षा या पशुपालन शिक्षा से संबंधित है। किसी अगर यहाँ पे पशुपालन देता है आपको दोस्तों, यहाँ पे पशुपालन अगर देता है तब भी ये वाला जवाब सही हो जाएगा, क्योंकि अनुच्छेद 48 जो हमारा है किससे संबंधित है? पशुपालन या कृषि से संबंधित है। सही है, बिल्कुल सही। अगला सवाल देख लीजिए। अगला सवाल आपसे क्या पूछा जा रहा है? अगला सवाल पूछा जा रहा है दोस्तों, किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था है कि संघ सूची में दिए गए मदों के बारे में संसद कानून बना सकती है?
ये अनु, किस अनुच्छेद 240, 241, 230, 246। दोस्तों देखिए एक बार समझना पड़ेगा, आप जो भी इसमें अनुच्छेद लिखे हैं ना उसको एक कॉपी पे नोट करके फिर उसको एक बार समझ जाइए, उसको समझ जाएंगे तो मैं एक बार फिर से कोशिश करूंगा कि जितने भी अनुच्छेद शिक्षा से संबंधित है एक जगह वीडियो बना के आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूं, ताकि आप फिर जब नेक्स्ट सीरीज हम देखेंगे अनुच्छेद से संबंधित तो आपको समस्याएं नहीं आएंगी। ठीक, फिलहाल थर्टी फोर्थ अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो वह ये वह अनुच्छेद जहाँ पे यह व्यवस्था है कि संघ सूची में दिए गए मदों के बारे में संसद कानून बना सकती है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों, इसका सही जवाब है अनुच्छेद 246। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों? अनुच्छेद 246। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य सूची ग्यारह व बारह विषय संबंधित है, किससे संबंधित है दोस्तों? केंद्र से, संसद से, राज्य से। तो ग्यारह व बारह सूची संबंधित है किससे दोस्तों? आपकी शिक्षा से। चलिए अगला सवाल, समवर्ती सूची 25वीं प्रविष्टि में किससे सम्मिलित किया गया है? समवर्ती सूची की 25वीं प्रविष्टि में किससे संबंधित किया गया है? आर्थिक नियोजन, सामाजिक नियोजन, व्यवसाय एवं तकनीकी श्रमिक प्रशिक्षण, वित्तीय सहायता। तो दोस्तों इसकी कौन से शामिल किया गया दोस्तों? आपका सही जवाब हो जाएगा व्यवसायिक एवं तकनीकी श्रमिक प्रशिक्षण। अगला सवाल, केंद्र सरकार के शैक्षिक उत्तरदायित्व हैं, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट education में क्या उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है? विद्यालय स्तर पर शिक्षा के स्तर में सुधार करना, ये बिल्कुल लग रहा है, ये पॉजिटिव बात है, बिल्कुल लग रहा है। गैर औपचारिक शिक्षा कार्यक्रम की व्यवस्था, गैर औपचारिक मतलब समाज को ऐसा बनाना जहाँ से शिक्षा ले सके, स्कूल के अलावा भी शिक्षा लेने के लिए क्या करना है, व्यवस्था करना, बिल्कुल सही लग रहा है। सभी राज्यों में माध्यमिक शिक्षा की व्यवसायीकरण को बढ़ावा देना बिल्कुल सही है। तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? आपका सही जवाब हो जाएगा उपरोक्त में से सभी। अगला सवाल, राज्य सरकारों के शैक्षिक उत्तरदायित्व हैं। विद्यालयों में अध्यापकों की नियुक्ति, सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट भी टीचर जैसे वैकेंसीज लाती है, जैसे अभी हाल ही में बिहार के एक लाख सत्तर हज़ार, एक लाख सत्तर हज़ार बहुत बड़े पैमाने पे भर्ती निकली है। परीक्षाओं का संचालन करना भी ये बिल्कुल है, ए और बी दोनों कह लीजिए, ये उपरोक्त में से सभी कह लीजिए, यानी कि उपरोक्त में से सभी आपका सही जवाब हो जाएगा। कलकत्ता, बम्बे व मद्रास विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई थी? ये बड़ा अच्छा सवाल है दोस्तों, आज़ादी से पहले की गई थी। कब की गई थी? कलकत्ता, बम्बे और मद्रास विद्या विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई थी? इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? बिल्कुल दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा कलकत्ता, बम्बे व मद्रास की विश्वविद्यालय का स्थापना अठारह सौ सत्तावन, अठारह सौ पचास, अठारह सौ नब्बे या अठारह सौ पंचानवे में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों आपका अठारह सौ सत्तावन में। कब की गई थी बच्चों? अठारह सौ सत्तावन में।
अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या कह रहा है? अगला सवाल आपसे कह रहा है दोस्तों कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष की गई थी? इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना या फिर प्रयागराज यूनिवर्सिटी की बात की जा रही है दोस्तों, कब की गई थी इसकी स्थापना? 1860 में, अठारह सौ सड़सठ में, अठारह सौ सत्तासी में या 1920 में की गई थी? तो ये बहुत ही पुरानी विश्वविद्यालय है जिसकी स्थापना कब की गई थी? जिसकी स्थापना की गई थी बच्चों अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में। ये सब आपको ध्यान में रखना है बच्चों। चलिए अगला सवाल देखते हैं। भारत के शिक्षा के विकास पर राष्ट्रीय शिक्षा प्रणाली तैयार करने का प्रथम प्रयास कब किया गया था? आज़ादी के बाद किया गया। उन्नीस सौ इकतालीस, उन्नीस सौ चौवालीस, छियालीस या उन्नीस सौ पचास में किया गया था। तो भारत में शिक्षा के विकास पर राष्ट्रीय प्रणाली तैयार करने का प्रथम प्रयास कब किया गया था? इसका दोस्तों आपका प्रथम प्रयास किया गया था, माफ़ करिएगा आज़ादी से पहले नहीं, ये किया गया था 1944 में किया गया था। कब किया गया था दोस्तों? 1944 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी का गठन 1945 में कि किन तीन केंद्रीय विश्वविद्यालयों के कामकाज की देखरेखाव करने के लिए किया गया था? किन तीन किन तीन केंद्रीय विश्वविद्यालयों के कामकाज को दे, की देखरेखाव? यूजीसी, यूजीसी विश्वविद्यालय ग्रांट कमीशंस यानी कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। तो किन तीन बच्चों? अलीगढ़ दिल्ली यूनिवर्सिटी या बना अलीगढ़ यूनिवर्सिटी, दिल्ली यूनिवर्सिटी या बनारस यूनिवर्सिटी। यही आपका सही जवाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा? यही आपका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। किस वर्ष विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की स्थापना की गई थी? विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की स्थापना की गई थी 1940 में, 1941 में, 1948 में या 1950 में? ये दोस्तों आज़ादी की बात की गई थी। आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा उन्नीस ये सारी चीज़ें बाबू याद रखना है आपको, ठीक है। यूजीसी, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग, एनसीईआरटी, ये सारी चीज़ें ऐसे हैं दोस्तों जो कि आपके सवाल में पूछे जा सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। अगला सवाल, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई थी? ये बात बहुत सही है। किसकी अध्यक्षता में की गई थी? जब यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग जब बनाया गया तो उसमें अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या फिर डॉक्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल या डॉक्टर एस राधाकृष्णन। तो उस समय दोस्तों कौन थे? डॉक्टर एस राधाकृष्णन की अध्यक्षता में यह कमेटी या आयोग की स्थापना की गई थी। किसके में? डॉक्टर एस राधाकृष्णन के। अगला सवाल देखते हैं। यूजीसी का उद्घाटन पच्चीस अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को औपचारिक रूप से किसने किया था? औपचारिक रूप से किसने किया था बच्चों? औपचारिक रूप से हमारे राजेंद्र प्रसाद जी ने, जे जवाहरलाल नेहरू जी ने, इनमें से कोई नहीं, या अब्दुल कलाम जी ने। तो सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों?
बिल्कुल सही जवाब है अब्दुल कलाम जी ने। अगला सवाल देखते हैं। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग को भारत सरकार एक संवैधानिक निकाय के रूप में स्थापित किया गया। कब किया गया? नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन, नवंबर जून उन्नीस सौ छप्पन, अगस्त उन्नीस सौ अंठावन। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब क्या हो जाएगा बच्चों? विश्वविद्यालय अनुदान आयोग को भारत सरकार संविधान निकाय के रूप में स्थापित कब किया गया दोस्तों? इसका सही जवाब हो जाएगा आपका नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में। बहुत अच्छा। अगला सवाल, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का प्रधान कार्यालय कहाँ स्थित है? जहाँ देश की राजधानी है, याद रख लीजिएगा। मुंबई में, हैदराबाद में या नई दिल्ली या भोपाल में? तो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी का जो मुख्य ऑफिस है कहाँ है भाई? नई दिल्ली में। कोई समस्या है या नहीं है भाई बताइए? कोई समस्या नहीं है। बहुत अच्छे बच्चे। अगला सवाल देख लें। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद NCTE, national council of teacher education, NCT का कब अस्तित्व में आई थी भाई? कब अस्तित्व में आई थी? ये आई थी सत्रह अगस्त उन्नीस सौ नब्बे को, या फिर सत्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को, या फिर सत्रह अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को, या सत्रह अगस्त उन्नीस सौ निन्यानवे को। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा भाई बताइए? इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सत्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को। अगला सवाल, एनसीटी की स्थापना किस अधिनियम के तहत किया गया था? एनसीटीई की स्थापना किस अधिनियम के तहत किया गया था? किया कब गया था? उन्नीस सौ पंचानवे में, राइट? उन्नीस सौ पंचानवे में किया गया था ना। अभी हमने इसके ऊपर वाला सवाल देखा था। अस्तित्व में आई थी, सॉरी अस्तित्व में आई थी सत्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को, राइट। अब अगला सवाल कह रहा है कि एनसीटी की स्थापना किस अधिनियम के तहत किया गया? ठीक है, पहले उसमें पारित हुआ होगा, फिर उसके बाद वो अस्तित्व में आई थी। तो किस अधिनियम के तहत किया गया था बच्चों? पंचानवे में अस्तित्व में आई थी तो कौन सा हो सकता है? राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद अधिनियम नब्बे या फिर बानवे या फिर इक्यानवे या तिरानवे। तो क्या हो जाएगा बताइए, क्या हो जाएगा भाई? ये हो जाएगा तिरानवे में किया गया था। कोई समस्या दोस्तों? कोई समस्या इसमें? कोई समस्या नहीं। अगला सवाल देख लेंगे भाई। राष्ट्रीय शिक्षा नीति, राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय की कल्पना की गई थी। किस राष्ट्रीय शिक्षा नीति में मुक्त विद्यालय मतलब डिस्टेंस लर्निंग या ओपन यूनिवर्सिटीज़ की बात की गई थी? तो किसमें की गई थी दोस्तों? राष्ट्रीय शिक्षा नीति N E P nineteen seventy six, nineteen eighty six, nineteen ninety two. ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल और कई बार पूछा गया सवाल है दोस्तों। कब की गई थी? ओपन यूनिवर्सिटीज़ की बात कब की गई थी? मुक्त कल्पना कब की गई थी? नाइनटीन एटी सिक्स में की गई थी। तो इस तरीके से हमने पचास प्रश्न दो वीडियो में देखे थे, इस वीडियो में कुछ प्रश्न देखे थे और इससे पहले वाले वीडियो में हमने पचास प्रश्न देखे थे। तो इस तरीके से इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करेंगे। अगले आने वाले वीडियो में पच्चीस या तीस सवाल देखेंगे और इस तरीके से करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। मैं आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपके लिए सहायक होगा। अगर सहायक होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो चैनल से सब्सक्राइब कर सकते, चैनल से आप जुड़ सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। जुड़े रहिए चैनल से, ऐसे ही हम पढ़ते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।